नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। कई बार शत्रु बहुत परेशान करते हैं, कई बार तो जान पहचान वाले लोग ही शत्रु होते हैं, लेकिन बहुत बार ऐसा भी होता है आपको पता ही नहीं चलता कि आपके विरोध में कौन षड्यंत्र कर रहा है, कौन आपको परेशान कर रहा है। तो दुश्मन जाने पहचाने भी हो सकते हैं और ऐसे भी दुश्मन हो सकते हैं जिनके बारे में आपको पता ही नहीं है। और जब दुश्मन हाथ धोकर पीछे पड़ जाए तब मुश्किलें बढ़ जाती है, तब चारों तरफ से आप हारे हुए महसूस करते हैं, थके थके महसूस करते हैं, मानो सामने मुसीबतों का पहाड़ आ गया है और पीछे खाई है। कहाँ जाएं, क्या करें, कैसे शत्रुओं को शांत करें, कैसे शत्रुओं से मुक्ति मिले। हालांकि ये प्रयोग प्रचंड, कहने का तात्पर्य इस प्रयोग का कहीं कोई काट ही नहीं है। जब भी लोग किसी से शत्रुता निकालने के लिए प्रयोग करते हैं तो इसी प्रयोग को करने के बहुत सारे तंत्र किताबों में भी वर्णन आता है और इस प्रयोग को आप ज्योतिषी प्रयोग भी समझ सकते हैं, लेकिन इसका जो असर है वो तांत्रिक होता है। इसको कोई भी कर सकता है, महिला भी कर सकती है, पुरुष भी कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसे, इसको तो हर कोई जानता है, ये है धतूरा, जो शिवजी की सबसे प्रिय धतूरा है। तो शिवजी का प्रिय ये धतूरा आपको शत्रुओं से मुक्ति दिला सकता है। आज हम आपको जो शत्रु अज्ञात है, यानी जिनके बारे में आपको पता ही नहीं है लेकिन फिर भी वो आपको लगातार परेशान कर रहे हैं, तो ऐसे शत्रुओं से बचने के लिए क्या करें और ऐसे शत्रु जिसको आप जान रहे हैं उनसे बचने के लिए क्या करें, दोनों ही तरह का प्रयोग हम आपको बताएंगे। और इस प्रयोग को आप कभी भी कर सकते हैं, लेकिन सोमवार या शनिवार को करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। आपको चाहिए होगा एक धतूरा का फल, याद रखिए एक धतूरा का फल। आप बहुत ज़्यादा जो होता है ना, बहुत बड़ा हो गया है वो ऐसा मत लीजिएगा, जो थोड़ा सा जिसमें रस ज़्यादा है, बहुत बड़ा होने के बाद सूख जाता है ना, रस कम हो जाता है, लेकिन छोटा फल में रस ज़्यादा होता है, तो वही फल लीजिएगा। आपको चाहिए होगा एक चाकू और दूसरा चाहिए होगा एक कील, लोहे की कील, और एक सफ़ेद कागज़ और काला रंग का पेन या मार्कर, कुछ भी आप ले सकते हैं।
काला पेन से सफ़ेद कागज़ पर शत्रु का नाम लिखिए। आपका जो भी शत्रु है उसका नाम लिख दीजिए। एक बार में आप पूरे एक फैमिली का नाम तो लिख सकते हैं, लेकिन दो चार फैमिली का नाम नहीं लिखना है। एक ही फैमिली का या एक व्यक्ति का नाम लिखें। इसके बाद चाकू से ये जो धतूरा का फल है इसमें थोड़ा सा कट करें, चीरा लगा दें। अगर चाकू ना हो तो कोई बात नहीं, आप कील के सहारे उसमें थोड़ा सा छेद कर दें। छेद समझ रहे हैं ना, उसमें आपको घुमा घुमा कर कील को अंदर की ओर करना है तो वहाँ पर होल हो जाएगा गोल ऐसा। इसके बाद जो आपने कागज़ में शत्रु का नाम लिखा है उसको आपको फोल्ड करना है। कितने बार करेंगे आप? सात बार कर सके तो बहुत अच्छा, नहीं तो तीन बार भी कर सकते हैं। और फिर इस छोटा कागज़ लीजिएगा, ज़्यादा बड़ा कागज़ मत लीजिएगा। फोल्ड किए हुए कागज़ को जो आपने चाकू से कट किया या फिर जो कील से आपने छेद किया है उसमें उस कागज़ को अंदर, बिल्कुल अंदर तक उसको अच्छे से अंदर डाल दें। इसके बाद आपने जो कील लिया है उस कील को इस जो आपने कागज़ में शत्रु का नाम लिखकर फल के अंदर किया है उसके साथ एक लौंग भी डाल दीजिएगा, क्योंकि लौंग वशीकरण या फिर शत्रु का नाश करने या शत्रु को शांत करने में काम आता है। इसके बाद इस कील को इस धतूरे के फल में आप अच्छे से उसको डाल के डिप से एकदम ऐसा डालें कि इस पार से उस पार निकल आए। फिर इसको आसपास कहीं भी, घर में नहीं, याद रखिए, रोड साइड कहीं भी ऐसा जगह जहां आपको लोग टोक के देखे नहीं, ऐसा जगह जाइए, मिट्टी में थोड़ा सा गड्ढा करें, इसको डालें और फिर ऊपर से मिट्टी डाल दें। हाँ, इसमें मंत्र भी पढ़ा जाएगा। मंत्र हम आपको बताएंगे। मंत्र पढ़ना है सात बार, जब आप मिट्टी डाल रहे हो उस समय शत्रु का नाम लेकर मंत्र पढ़ा जाएगा और मिट्टी कवर कर दें, बिना पीछे मुड़े घर आ जाए। कम कामना करें कि शत्रु आपको परेशान ना करें। जो शत्रु आपसे दूर रहते हैं, जिसके बारे में आप, जिसके घर तक आप नहीं जा सकते, ये वो प्रयोग था। लेकिन अब शत्रु आपके आसपास ही रहते हैं, आप उनको जान रहे हैं, तो आप एक छोटा सा प्रयोग करें। जो ये प्रयोग हम आपको बताएंगे ये 24 से 48 घंटे के अंदर ही रिजल्ट देता है। और जो हमने अभी भी आपको प्रयोग बताया उसका प्रयोग होने में, असर करने में करीब एक सप्ताह का वक्त लगता है। और हालांकि वो भी काम करेगा, लेकिन अगर पास में शत्रु है, आप उसके घर तक जा सकते हैं, तो फिर इस प्रयोग को जो अभी हम बताएंगे उसको ज़रूर कीजिएगा। क्या करेंगे, ठीक उसी प्रकार से छोटे-छोटे धतूरे के फल ले लें। याद रखिए जिसमें रस ज़्यादा होता है, जो बहुत छोटे नहीं लेकिन ठीक ठीक इसमें बीज हो जाए, उसमें रस ज़्यादा होता है। जो बड़ा हो जाता है धतूरा का फल ना, वो सूख जाता है, उसमें रस नहीं होता, वैसा मत लीजिएगा।
तो इस धतूरे के फल को आप ले लें। अब एक लोहे की कील ले लें, उसी प्रकार से एक लोहे की कील लें और कील के सहायता से धतूरे के फल में हल्का सा गोल ऐसा उसमें छेद कर दें, होल कर दें। इसके बाद उसमें उसी प्रकार से शत्रु का नाम लिखकर आप सफ़ेद कागज़ पर शत्रु का नाम लिखना है काले पेन से, और उस जो आपने होल किया है उसमें धतूरे का फल में लोहे की कील से उसमें उस कागज़ को डाल दें और एक लौंग को भी उसमें डाल दें, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो लोहे की कील है इसको आपको इसमें नहीं डालना, लेकिन पास में रखना है। अब इसको आप जो आपके शत्रु हैं उसके घर तक तो आप जाएंगे, लेकिन उसके पहले एक मंत्र बोलेंगे। कितने बार? कम से कम आप 108 बार। ज़्यादा परेशान कर रहा है शत्रु या ज़्यादा मात्रा में शत्रु है तो इस मंत्र को आप 1008 बार भी पढ़ सकते हैं। तो इस आ, मंत्र क्या है? मंत्र में देखिए इसी प्रकार से जैसे हमने आपको दिखाया है, आप आ, कील से, लोहे की कील से उसमें होल कीजिए, फिर शत्रु वाला कागज़ उसमें डालिए, फिर एक लौंग भी उसके अंदर डाल दीजिएगा। और फिर इस मंत्र को आप देखिए, यहाँ जो अमुक है, अमुक के जगह आपको शत्रु का नाम लेना है। जैसे ओम नमो रुद्राय, अमुक का जगह शत्रु का नाम, फिर शत्रु हन हन स्वाहा। इस मंत्र को आपको जप करना है। अमुक को जगह याद रखिए शत्रु का नाम लेना है, अमुक मत बोलिएगा, शत्रु का जो नाम है वो बोल दीजिए। कुछ भी नाम है, राजीव नाम है, ऋतु नाम है, जो नाम है उसको बोल के फिर आप इस मंत्र को कंप्लीट करेंगे। इसके बाद जो शत्रु है उसके घर के दरवाजे पर पास जाएं। कब जाइएगा? शनिवार के दिन सुबह सुबह, या सोमवार के दिन, या फिर आप सोमवार शनिवार के दिन एकदम तड़के सुबह सुबह उठकर 3-4 बजे भोर के समय चले जाइए और दोनों हाथों से दम लगाकर निचोड़िए इस फल को जिसमें आपने शत्रु का नाम और लौंग डाला है। और उस समय भी इस मंत्र को बोलना है आपको, जो हमने आपको मंत्र बताया, ओम नमो रुद्राय, शत्रु का नाम, फिर शत्रु हन हन स्वाहा, 7 बार बोलिए। और कामना कीजिए कि भगवान ये शत्रु मेरा बहुत परेशान कर रहा है, मुझे, हम लोगों को, परिवार को परेशान करके रखा है, ये शांत हो जाए हमारी तरफ। हालांकि ये प्रयोग तो माना जाता है कि शत्रु शत्रुता तो भूलेगा ही, साथ ही वो खुद परेशान हो जाएगा, ऐसा भी माना जाता है। इस प्रयोग का इतना प्रचंड वशीकरण होता है। तो आज हमने आपको जो बताया है उस पर ध्यान दीजिए। तो इसको आपको निचोड़ देना है, एक बूंद भी अगर रस गिर जाता है वही काफ़ी है। और जो कील है उसको भी उसके दरवाजे पर पटक देना है, फेंक देना है पटक के। और इस फल को निचोड़ने के बाद रस वहीं पर उसके दरवाजे पर फेंक दें और बिना पीछे मुड़े घर चले आएँ। याद रखिए पीछे मुड़कर मत देखिएगा, चाहे कोई भी आवाज़ दे फिर भी नहीं देखना है। घर चले आए, अच्छे से हाथ पांव धो लें, और फिर आप अपने जाके अपना सुबह सुबह कर रहे हैं तो आप सो भी सकते हैं, कुछ देर आराम भी कर सकते हैं। लेकिन हाँ, प्रयोग जब आप करेंगे किसी से बातचीत मत कीजिएगा और ना ही टोका टोकी हो, इसका ध्यान रखिएगा। फिलहाल विदा लेते हैं। पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें, कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। धन्यवाद।